सब्सक्राइब कीजिए हमारे hindustan ki aawaz YouTube channel को और इस बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि आपको हमारे वीडियो का लेटेस्ट अपडेट मिल सके, जो कि बिल्कुल मुफ्त है।
आज मुझे बहुत खुशी है कि भारत ने फिर एक बार मोदी जी के नेतृत्व पर मुहर लगाई है और पिछला चुनाव लोग कहते थे मोदी जी की लहर थी, इस चुनाव में मोदी जी की सुनामी समूचे भारत ने देखी है। और जो मोदी जी कहते थे कि इस बार प्रो इनकम्बेंसी है, भारत के इतिहास में पहली बार इनकम्बेंट गवर्नमेंट ने इतनी ताकत के साथ वापस मेजॉरिटी लाई है। मैं इसके लिए भारत की जनता का आभार व्यक्त करता हूं। महाराष्ट्र में भी हमको अभूतपूर्व ऐतिहासिक इस प्रकार का विजय महाराष्ट्र की जनता ने दिया है। भारतीय जनता पार्टी, शिवसेना, रिपाई, हमारी जो महायुति है मोदी जी के नेतृत्व में महाराष्ट्र में भी ये महायुति बहुत अच्छे सीट्स लेकर चुनकर आ रही है। अभी कुछ सीटों के ऊपर टसल चल रही है, पर मेरा मानना है कि जो ट्रेंड्स मैं देख रहा हूं उसमें पिछले समय बीजेपी और शिवसेना को 41 सीटें मिली थी, उससे ज्यादा ही सीटें शायद हमको अभी यहां पर मिलने जा रही है। भारत के प्रधानमंत्री आदरणीय मोदी जी का मैं बहुत-बहुत अभिनंदन करना चाहता हूं, जिस प्रकार से इस चुनाव में उन्होंने नेतृत्व दिया और पूरे भारत में पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण सभी जगह मोदी जी को जिस प्रकार का समर्थन लोगों ने दिया है, ये अभूतपूर्व इस प्रकार का समर्थन है। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह जी का भी मैं विशेष अभिनंदन करना चाहता हूं, क्योंकि जिस प्रकार से सामने से चलकर पार्टी का उन्होंने नेतृत्व किया है और इस चुनाव की रणनीति को जिस प्रकार से अमित शाह जी ने हम सभी को साथ में लेकर एक नेतृत्व दिया, आज उसी के फलस्वरूप ये जीत हमें दिख रही है। मैं एक चीज और कहना चाहता हूं, जिस दिन ये चुनाव हुआ उस दिन से लेकर मैंने लगातार ये कहा कि जिनके मन में शंका थी, मैं उनको ये कहता था कि इस बार की लहर ये सुनामी जैसी लहर है और चूंकि ये सबसे ज्यादा गरीबों में है, ऐसे लोगों में है जो किसी एग्जिट पोल में नहीं आते, जो किसी ओपिनियन पोल में नहीं आते, और इसलिए शायद आप लोगों को नजर नहीं आ रही, लेकिन जब चुनाव के रिजल्ट्स आएंगे तब आप देखोगे किस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी और एनडीए जीता है और वही हमको यहां पर देखने को मिल रहा है। एक अभूतपूर्व मैंडेट मिला है। महाराष्ट्र में हमारे सामने एक बड़ा अकाल है और मैं ये मानता हूं कि इस चुनाव ने जहां एक और बहुत खुशी दी है, वहीं दूसरी ओर हमारी नींद भी इससे उड़ने वाली है, क्योंकि जब लोग इतना ज्यादा विश्वास दिखाते हैं तो पहले से ज्यादा काम हमको करना पड़ेगा। अकाल से पीड़ित हमारी जो जनता है उसके लिए और अच्छा कार्य करने की कोशिश हमको करनी पड़ेगी। हमारी जिम्मेदारी बड़ी है, लेकिन जब मोदी जी है तो सब कुछ मुमकिन है। और इसलिए मुझे लगता है कि केंद्र की सरकार का हमको जो सपोर्ट रहा है उसके चलते निश्चित महाराष्ट्र की जनता को हम लोग और अच्छा काम यहां पर करके दिखाएंगे। मैं विशेष रूप से हमारे सहयोगी शिवसेना के पार्टी प्रेसिडेंट उद्धव ठाकरे जी का आभार व्यक्त करना चाहता हूं। उन्होंने भी इस चुनाव में बहुत अच्छी भूमिका निभाई है। हमारे रिपाई के अध्यक्ष रामदास आठवले जी है और हमारी जो पूरी महायुति की टीम है, इस टीम का भी मैं आभार व्यक्त करना चाहता हूं। मेरे सहयोगी हमारे प्रदेश के अध्यक्ष होंगे, हमारे सहयोगी मंत्री होंगे, सबने बहुत अच्छा कार्य इसमें किया है और मुझे विश्वास है कि इस मैंडेट के बाद ये नव भारत के निर्माण के लिए मिला हुआ मैंडेट है। मोदी जी नव भारत के निर्माण की शुरुआत तो कर चुके हैं, पिछले पांच साल भारत को पटरी में लाने का काम किया, तेजी से दौड़ाने का काम किया। इन पांच सालों में भारत को नई ऊंचाई पर दुनिया के सर्वोत्तम राष्ट्र में ले जाने का काम आदरणीय प्रधानमंत्री जी करेंगे, मोदी जी करेंगे, ये मेरा विश्वास है।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे hindustan ki aawaz YouTube channel को और इस बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि आपको हमारे वीडियो का लेटेस्ट अपडेट मिल सके, जो कि बिल्कुल मुफ्त है।